नमस्कार दोस्तों, Knowledge Empire में आपका स्वागत है सौधी अरब एक ऐसा देश जिसके कानून पुरी दुनिया में फेमस है सौधी अरब के लोग रेट, तेल, शेख और मक्का मदिना की वज़र से जाने जाते हैं लेकिन आज हम आपको सौधी अरबय के कानून ये बारे में बताएंगे तो चल ये शुरू करते हैं दोस्तों, सौधी अरब में मैलाओं को हिजाब में रहना पड़ता है यहां तक रेट की सदर नहीं मिलती जब तक उसे चार चश्मजित गवाह ना हो सौधी अरब में मैलाओं गयर मर्दों से नहीं मिल सकती और जब भी किसी पबलिक प्लेस पर जाती है तो उसके साथ परिवार का एक पूरुष भी होना चाहिए ये कानून सक्ति से लागू किया जाता है सौधी अरब दुनिया के उन चुनिंदा दिशों में से है जहां मैलाओं के पहनाओं पर खास पाबंदी है यहां घर से बाहर निकलने पर मैलाओं को केवल हाथ और आग दिखनी चाहिए सौधी अरब में पौर्ण देखने पर पासक्त पाबंदी है अगर ऐसा करते पकड़े गए तो समझ लिना आप गए सौधी अरब में आप सौस वाला सैंड्विच नहीं खा सकते और यहां सूवर के मास पर भी बैन है सौधी अरब में आप पैलेंटाइन डे नहीं मना सकते इस दिन के आज पास पूरे हफ्ते दुकान नार अपने दुन दुकान पर दिल का आगार की चीजे भी नहीं रख सकता सौधी अरब में सिनिमा बैन है यहां के बहुत से लोग दूसरे देश में सिर्फ इसी ले जाते है ताकि फिल्म देख सके सौधी अरब अकिला ऐसा देश है जहां महिलाय ड्राइविंग के लिए तरस्ती है यहां के महिलाय जहास तो उड़ा सकती है लेकिन गाड़ी नहीं चला सकती सौधी अरब में समलाएंगी संबंध नहीं बना सकते ऐसा करने पर महुत की सदा दी जाती है सौधी अरब में जादू और टोने पर पूरी तरह बैन है यहां एक स्पेशल पूलिस यूनिट टो केवल जादूगरों को पकड़ने का काम करती है ऐसा करने पर सीधा गला कार्ट डिया जाता है सौधी अरब शायद दुनिया का वह देश है जहां पर महिलायों के बैंक अ इस कानून को मानती है सौधी अरब में गयर मुस्लिम लोगों को नागिता नहीं मिलती यहां कई गयर मुस्लिम अपनी पूजा पत्ति भी नहीं अपना सकता दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए तिल दे अस्ते कनेक्टेड